गुड मॉर्निंग साथियों, CG JOB EDUCATION के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, शासकीय आईटीआई रायपुर में कुल 19 पदों पर भर्ती आई हुई है और जितने पद आए हुए हैं वो सभी साथियों आपके रायपुर जिला के अंदर ही ये वैकेंसी आई हुई है। प्रशिक्षण अधिकारी हम जिसको कह सकते हैं, ट्रेनिंग ऑफिसर, ये गेस्ट के रूप में वैकेंसी आपका आई हुई है टीचर की आईटीआई, गवर्नमेंट आईटीआई में। इसी पर मैं पूरे विस्तार से चर्चा करूंगा। जो साथी नए होंगे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि सभी प्रकार की नोटिफिकेशन आप तक साझा होती रहे। जैसा कि यहाँ पर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, कार्यालय प्राचार्य शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था सड्डू रायपुर छत्तीसगढ़। प्रेस विज्ञप्ति देख पा रहे होंगे, आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। नोडल संस्था औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था सड्डू रायपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत रायपुर जिले के विभिन्न जो शासकीय आईटीआई हैं, तो शासकीय आईटीआई में कई सारे ट्रेड्स चलता है, कई सारे विषय चलते हैं। तो इसी विषय में प्रशिक्षण कार्य पूर्ण कराने के लिए आपको प्रशिक्षण अधिकारी के स्वीकृत पदों पर भर्ती किया जाना है। और ये जो पद है गेस्ट मेहमान प्रवक्ता को छोड़कर शेष रिक्त पद, अर्थात जितने भी रिक्त पद हैं उन पदों पर भर्ती किया जाना है। गेस्ट लेक्चरर का पद है, मेहमान प्रवक्ता के पद हैं और इसके लिए आपको 12 फरवरी 2024 तक आवेदन करना होगा। जी हाँ साथियों, हार्ड कॉपी में आपको आवेदन पत्र भर करके आवेदन करना होगा। 12 फरवरी 2024 शाम 5 बजे तक आपको पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से शासकीय आईटीआई सड्डू रायपुर छत्तीसगढ़ में आपको आवेदन पत्र करना होगा, आवेदन जमा करना होगा। इसके लिए जो विशिष्ट जानकारी आपको ऑफिशियल साइट से भी मिल जाएंगी, आप वहां से जाकर भी जो है कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्यूआर कोड दिख रहा होगा, देख पा रहे हैं। क्यूआर कोड को स्कैन करके चाही गई स्थिति में ऑनलाइन आवेदन स्वतः ही अमान्य हो। देखिए यहाँ पर क्यूआर कोड की जानकारी आपको प्रदान करना अनिवार्य, मतलब क्यूआर कोड से आपको जानकारी भरना होगा, यहाँ से आप भर सकते हो, ठीक है। चलिए वैकेंसी डिटेल की बात कर लूँ, शैक्षणिक योग्यता की बात कर लूँ मैं यहाँ पर, तो सबसे पहले है शासकीय आईटीआई रायपुर। शासकीय आईटीआई रायपुर के अंदर ये नोडल ऑफिस है, ये नोडल आईटीआई है, ठीक है। इसके अंदर जो आईटीआई चलता है जैसे औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था सड्डू। अब सड्डू में यहाँ पर आपका स्टेनो हिंदी के एक पद, कारपेंटर के एक पद, मैकेनिकल के एक पद है, टर्नर के एक पद, विद्युत कार के एक पद, स्टेनो के दो पद, फिटर के एक पद, अ, फिटर के दूसरे आईटीआई में है, इतने पद है यहाँ पर। उसके अलावा औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था आरंग में फिटर के एक पद आए हुए हैं। दाऊ चंद्रभान सिंह सिरमौर तिल्दा नेवरा में भी वर्कशॉप कैलकुलेशन के एक पद आए हुए हैं। इसके अलावा औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था कैंप रायपुर, माना कैंप रायपुर में फिटर के एक पद, डीजल मैकेनिक एक पद, विद्युत कार एक पद, turner, steno, welder, workshop, uh, drawing एक पद है। इस तरह से नीचे के भी कुछ आईटीआई हैं, जैसे औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था तोरला, तोरला में आपका कंप्यूटर ऑपरेटर के एक पद है और आईटीआई खोरपा में भी एक पद है। इस तरह से कुल पदों की संख्या की बात करूं तो कुल 19 पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन आया हुआ है गेस्ट लेक्चरर के मेहमान प्रवक्ता के पद पर यह वैकेंसी आई है। यहाँ मैं योग्यता पर भी बात कर लूँ तो जो मोटर मैकेनिक के पद हैं, डीजल मैकेनिक के पद हैं, उसके लिए मान्यता प्राप्त बोर्ड से हाई स्कूल या पुरानी जो है टेन प्लस टू की परीक्षा उत्तीर्ण हो, साथ ही साथ यहाँ पर एनसीवीटी से आईटीआई हो या आपके पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से मैकेनिकल ब्रांच में डिग्री या पत्रोपाधि अर्थात पॉलिटेक्निक आईटीआई या बी मान्य है भाई। और ये मोटर मैकेनिक है इसलिए ड्राइविंग लाइसेंस जरूरी है। इलेक्ट्रिकल में आईटीआई अर्थात विद्युत कार के पद के लिए आपको बारहवीं कक्षा की परीक्षा उत्तीर्ण रहे, पॉलिटेक्निक रहे, बीई रहे या फिर जो भी आईटीआई की योग्यता है वो होना। कारपेंटर के लिए बारहवीं आईटीआई कारपेंटर में पॉलिटेक्निक या बीई आपको होना चाहिए। इसके अलावा वर्कशॉप कैलकुलेशन में देख सकते हो, वर्कशॉप कैलकुलेशन के लिए बारहवीं कक्षा की परीक्षा, साथ ही साथ आपका एनसीवीटी से आईटीआई, पॉलिटेक्निक या बीई होना चाहिए। सभी के लिए संबंधित विषय में आपका आईटीआई होना चाहिए, पॉली या बीई की योग्यता आपके पास होनी चाहिए। यह योग्यता यदि आपके पास मौजूद है तो बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। चयन कैसे होगा मैं ये भी बता दूं आप सभी साथियों को, देख सकते हैं चयन जो है तकनीकी योग्यता के प्राप्तांकों के मेरिट के आधार पर आपकी चयन सूची तैयार की जाएंगी, उसी के हिसाब से फिर आपका चयन किया जाएगा। तकनीकी, देखो यहाँ पर तकनीकी व्यवसायों के लिए यदि आपने एटीआई, सीटीआई आदि कर रखा होगा तो जो है आपको वहां पर पहले प्राथमिकता दी जा सकेगी। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। मेरिट के अंकों की गणना में यहाँ पर एटीआई वगैरह की अंकों को मान्य नहीं किया गया है, मतलब उसको शामिल नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन भी आप पढ़ लेंगे क्योंकि यहाँ से विस्तृत जानकारी आपको पढ़ना जरूरी है। मेहमान प्रवक्ता का पद है, मैं बता दूं ये रेगुलर पद नहीं है भाई, ये संविदा के आधार पर एक मेहमान प्रवक्ता का गेस्ट का पद है। अतिथि लेक्चरर एक तरह से कह सकते हैं, अतिथि इसमें प्रवक्ता के पद हैं, मेहमान प्रवक्ता के पद हैं। और 12 फरवरी तक डेट निर्धारित है। आवेदन कैसे, देखिए मेहमान प्रवक्ताओं को प्रशिक्षण कार्य के लिए प्रति घंटा एक सौ पच्चीस रुपये का वेतनमान आपको एक घंटे में दिया जाएगा। अधिकतम पाँच घंटे की क्लासेस आपकी चलेंगी और तेरह हजार रुपये प्रति माह आपको वेतनमान प्रदान किया जाएगा। इसके अलावा शासन द्वारा जारी दर के अनुसार आपको और अन्य दिया जा सकता है। छत्तीसगढ़ का मूल निवासी आपको होना आवश्यक है इन पदों के लिए। इसके अलावा साथियों मैं आपको बता दूं चयन प्रक्रिया की, तो आपको पहले आवेदन करना होगा 12 फरवरी 2024 तक। स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के माध्यम से आवेदन पत्र को औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था सड्डू रायपुर छत्तीसगढ़ पिन कोड चार नौ दो डबल चार नौ दो शून्य वन फोर पर आप पता पर आपको भेजना होगा। क्लियर है भाई। आवेदन की अंतिम तिथि, आवेदक की जो आयु है न्यूनतम 18 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए।
न्यूनतम आयु है 18 वर्ष, उससे कम है तो आप अपात्र हो जाएँगे, तो इस बात का भी आपको विशेष ध्यान देना होगा, ठीक है। पुनः बता दूं, तेरह हजार रुपये वेतनमान है, देख सकते हैं आवेदन पत्र का प्रारूप भी आपको यहाँ स्क्रीन पर शो हो रहा है। मेहमान प्रवक्ता के लिए आवेदन पत्र का ये प्रारूप है। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था का नाम जहां के लिए आप आवेदन कर रहे हैं और कौन से ट्रेड के लिए आवेदन कर रहे हैं, प्राचार्य के नाम से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था सड्डू, जिला रायपुर, छत्तीसगढ़, यहाँ एड्रेस दिया हुआ है। आपका क्या नाम है अर्थात आवेदक कौन है उसका नाम यहाँ होगा, पिताजी का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि और कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ आपको शो करना होगा। आपका परमानेंट एड्रेस देना होगा। यदि आपने सीटीआई किया हुआ है, एटीआई किया हुआ है तो आप यहाँ पर मेंशन उसको करेंगे। अन्य जो टेक्निकल योग्यता है पूरा आप डिटेल भरेंगे। आपने पॉली किया है तो पॉली भरेंगे, बीई बीटेक सभी चीज़ें आपको यहाँ भरना होगा। दसवीं बारहवीं भी आप यहाँ मेंशन कर लीजिएगा, ठीक है। यदि आपका दस्तावेज स्वप्रमाणित है यस, तो यस में आप बिल्कुल राइट कर दीजिए और स्वप्रमाणित करके ही आवेदन पत्र को सबमिट करें। फिर आप आवेदक का हस्ताक्षर यहाँ पर कर देना है, नाम लिख के, फिर आप उसका सिग्नेचर आप अपना कर लेंगे। शपथ पत्र भी नीचे दिया हुआ है, देख पा रहे होंगे। आपको शपथ करना है कि आपके द्वारा जो भी चीज़ें हैं, जानकारी है, सत्य होगी, सही होगी, तो पूरा इसको पढ़ लेंगे, क्योंकि इसको पढ़ने के बाद देखिए क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट संलग्न करना है। निवास प्रमाण पत्र की छाया प्रति, दसवीं की अंक सूची, बारहवीं की अंक सूची, तकनीकी योग्यता की छाया प्रति, यदि आईटीआई है तो आईटीआई, पॉली किए हैं तो पॉली, बीई बीटेक है तो उसको एनएससी अगर आपने किया हुआ है तो उसकी योग्यता, उपाधि पत्रोपाधि की छाया प्रति आपको मतलब डिग्री सर्टिफिकेट, डिप्लोमा सर्टिफिकेट मिलता है, उसकी छाया प्रति आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। लाइसेंस है तो आपको लाइसेंस भी यहाँ डालनी होगी, उसकी छाया प्रति, ठीक है। फिर आवेदक के हस्ताक्षर, उसका नाम, उसका पता कंप्लीट आप फिल करके आवेदन पत्र को सबमिट कर सकते हैं। तो अच्छा अवसर है, यदि आप योग्यता रखते हैं, आवेदन करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। जय हिंद।